नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Indian Institute of Information Technology and Design and Manufacturing जो आंध्र प्रदेश की KURNOOL में है, और ये एक नेशनल एमिनेंस यूनिवर्सिटी है, एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। यहाँ PhD का notification आया है, तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा ये Teachersin चैनल फुल्ली डेडिकेटेड है उनके लिए जिन्होंने फ्यूचर में एक अच्छा teacher, professor, assistant professor, lecturer बनना चाहते हैं। यहाँ हम टीचर से related studies, competitive exams and job के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो इसलिए मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे जो हमारा जो सोशल मीडिया साइट दिया गया है Facebook, Twitter और LinkedIn को आप फॉलो कीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो यह है इसका ऑफिशियल वेबसाइट। तो हम थोड़ा सा नीचे चलेंगे। यहाँ देखिए लेफ्ट साइड में मेंशन किया गया है प्रोग्राम्स एंड एडमिशंस। तो पहला वाला जो है admission to PhD program online portal, तो हम इसी के ऊपर क्लिक करेंगे। तो देखिए ये है रजिस्टर करने के लिए। यहाँ आपको एप्लीकेशन फॉर्म आप कैसे फिलअप करोगे ये है इसका। पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, रजिस्टर करने के बाद यहाँ आप अप्लाई कर सकते हो। सेकंड जो दिखाई दे रहा है ये है इसका डिटेल्स, आपका जो पूरा डिटेल्स यहाँ मेंशन किया गया है। तो हम इसी के ऊपर क्लिक करेंगे। तो देखिए ये है इसका proper notification, admission to PhD program full time and part time, ये जुलाई से जो शुरू हो रहा है इसके लिए full time part time both आप किसी भी डिपार्टमेंट में आप कर सकते हो PhD. तो हम थोड़ा सा नीचे आएंगे, देखिए यहाँ मेंशन किया गया है कौन कौन सा डिपार्टमेंट में इनका वैकेंसी है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ computer science and engineering, electronics and communication engineering, mechanical engineering, mathematics, physics and English. और इसके लिए जो जो क्वालिफिकेशन यहाँ मेंशन किया है, जैसे कि कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के लिए आपको मास्टर्स डिग्री होना पड़ेगा, एम टेक, एम ई और एम एस, और should have been qualified in GATE exam any time, तो आपको गेट क्वालिफाई होना जरूरी है। ठीक है, इसी प्रकार इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, यहाँ भी आपको मास्टर डिग्री के साथ साथ गेट क्वालिफाई होना जरूरी है। वो इसलिए है कि मैंने जैसे कि आपको बताया था ये नेशनल एमिनेंस का यूनिवर्सिटी है, तो इसलिए यहाँ गेट क्वालिफाई होना जरूरी है। और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आप देख सकते हो इसका क्वालिफिकेशन क्या है। ठीक इसी प्रकार का मैथमेटिक्स, फिजिक्स, इंग्लिश में भी आप देख सकते हो। तो यहाँ भी फिर से मेंशन किया गया है एप्लीकेंट्स होल्डिंग बैचलर्स डिग्री, वो भी चाहेगा तो वो भी PhD कर सकता है, मगर इसके लिए कुछ क्राइटेरिया रखा गया है कि जैसे कि आपका आ, किसी सेम टाइप का of like national eminence university से आना चाहिए, जैसे कि आईआईटी हो गया, या उसके साथ साथ आपका गेट में अच्छा स्कोर होना चाहिए, तभी वो आपको कंसिडर कर सकते हैं एडमिशन के लिए, या किसी आर एन डी में आपका कुछ अच्छा एक्सपीरियंस हो तो आपको कंसिडर किया जा सकता है। ठीक इसी प्रकार जो पार्ट टाइम जो PhD है उसके लिए आप देख लेना क्राइटेरिया क्या क्या है, educational qualification, then relevant experience, organisation industry qualification. तो पार्ट टाइम PhD में भी आप देख सकते हो computer science and engineering, electronics and communication engineering, mechanical engineering and sciences, ये सारे के सारे सब्जेक्ट में आप भी पार्ट टाइम में भी PhD कर सकते हो। यहाँ नोट में एक मेंशन किया गया है, कैंडिडेट्स विद बी टेक और B degree having at least six years of experience in including R and D organisation are also eligible to apply for all the departments except science. ठीक है, रिलेवेंट एक्सपीरियंस आप थोड़ा देख लेना। बाकी आप नीचे आओगे तो यहाँ आपको दिखाई देगा कि PhD admission, then admission with the financial assistance, आपको फाइनेंशियल असिस्टेंस आपको मिल जाएगा। फर्स्ट टू इयर्स के लिए आपको थर्टी वन थाउजेंड मिलेगा और सेकंड टू इयर्स के लिए means third year to fifth year तक, मीन्स तीन साल के लिए आपको थर्टी फाइव थाउजेंड करके मिल जाएगा। ठीक है, और उसके बाद आप देख सकते हो सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा। एलिजिबल कैंडिडेट के पास कम से कम गेट या कुछ अदर नेशनल लेवल कुछ एग्जाम क्लियर करना ज़रूरी है। यदि आप इंग्लिश में लेते हो तो इंग्लिश के लिए आपका जो टोफेल है, देन यहाँ मेंशन किया गया है TOEFL, then T S L, then E L T आपको क्लियर करना ज़रूरी है। तो फीस स्ट्रक्चर आप देख लेना, फीस स्ट्रक्चर नीचे भी दिया गया है, फीस स्ट्रक्चर फी बहुत कम है। बाकी सारे के सारे आप डिटेल्स यहाँ से थोड़ा पढ़ लेना। तो रिजर्वेशन जो सीट जो है ये भी एप्लीकेबल होता है यहाँ, सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से जो भी रिजर्वेशन है यहाँ ये सारे के सारे चीज़ एप्लीकेबल होता है। तो इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। ये आया था एक्चुअली नाइनटीन मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन को इसका एप्लीकेशन शुरू हो गया और इसका जो लास्ट डेट है, last date for submission of online application is twenty one June twenty twenty one. Then आपका जो web notification for the shortlisted candidates for the written test और इंटरव्यू, इसके लिए जो डेट है ये है ट्वेंटी सिक्स जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन। मगर एप्लीकेशन डालने का आपका जो लास्ट डेट है ये है ट्वेंटी फर्स्ट जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन। ठीक है, बाकी सारे के सारे आप यहाँ देख लेना। Any queries the applicants can drop a mail to, आपके पास यदि किसी भी क्वेरी है और आप किसी भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, आप किसी भी सब्जेक्ट में आप जानना चाहते हो, क्लैरिफिकेशन चाहिए, तो आप इस मेल आईडी पर आप मेल भी कर सकते हो। बाकी आप यहाँ देख सकते हो टेंटेटिव रिसर्च एरिया, आप कौन-कौन सा सब्जेक्ट में आप रिसर्च कर सकते हो, जैसे कि कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में आप कौन-कौन सा सब्जेक्ट लेकर आप यहाँ रिसर्च कर सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है।
बाकी यहाँ आप देख सकते हो कितना फ़ी आपको देना पड़ेगा, फ़ी डिटेल्स। देन अब ये है आपका जो प्रोसीजर फॉर ऑनलाइन पेमेंट का प्रोसीजर यहाँ मेंशन किया गया है। और आपका जो फ़ी है तो जनरल के लिए पाँच सौ रुपया है, जनरल एंड ओबीसी के लिए, और बाकी सब सारे के सारे लिए दो सौ पचास रुपया। और बाकी इसका थोड़ा प्रोसीजर देख लेना, अनेक्सचर ई ए। तो जितना जल्दी हो सके आप अप्लाई कीजिए। और इसको मैं मेरा जो डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट इसको डाउनलोड कर सकते हो। और जितना जल्दी हो सके आप इसके लिए अप्लाई कर दीजिए। तो ये था details. Thank you, all the best.